जननायक जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। डॉक्टर संतोष दहिया जननायक जनता पार्टी की टिकट पर लाडवा से विधानसभा का चुनाव लड़ चुकी हैं और राष्ट्रीय कार्यकारिणी की सदस्य हैं। इन्होंने आज पार्टी से इस्तीफा देने की घोषणा की है। बड़ी खबर है कुरुक्षेत्र से। और सर्वजात सर्वखाप महिला विंग की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। लंबे समय से महिलाओं की लड़ाई लड़ रहे हैं। इनसे जानेंगे क्या वजह रही, क्यों इन्होंने ऐसा जो कदम है आज उठाया है, क्या कहेंगे?
देखिए, जो कि कल किसानों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया है, लाठीचार्ज क्या, मैं तो ये कहूँगी कि उनको पीटा गया है ज़बरदस्त और सिर फोड़ दिए, इतनी बुरी तरह से उनको चोटें आई हैं, इतने बुज़ुर्ग लोग हैं उनको भी मारा इन्होंने, किसी को भी नहीं बख्शा। उससे आहत होकर मैंने आज पार्टी से इस्तीफ़ा दे दिया, क्योंकि हम पार्टी में सत्ता के साथ अलायंस में हैं और हमारी कहीं ना कहीं जिम्मेदारी बनती है, तो मैं उससे आहत होकर आज ये निर्णय मैंने लिया है।
तो अक्सर सत्ता पार्टी में लोग इस्तीफा देते नहीं क्योंकि सरकार आपकी है, उसके बावजूद भी इतना बड़ा कदम उठाया।
देखिए, ये लोगों का ये गलतफहमी रहती है कि लोग सत्ता के साथ चलते हैं, लेकिन मैं तो ये कहती हूँ किसान नहीं बचेगा तो ये सत्ता और ये सब कुछ कुछ भी नहीं बचेगा। आज किसानों के साथ जो हो रहा है वो लंबे समय से नौ महीने हो गए हैं, पाँच सौ से ज़्यादा लोग मर चुके हैं, उसके बावजूद इन्होंने कीलें गाड़ी, रास्ते रोके, लाठियां बरसाई, ये सारा कुछ, वाटर कैनन, बैरिगेट्स वगैरह सब कुछ किया। लेकिन जो कल बस्ताड़ा में हुआ वो सच में शर्मनाक भी है और उसमें लगता ही नहीं कि लोकतंत्र है, क्योंकि लोकतंत्र में संवैधानिक हमारा तरीका है, हम आवाज़ उठा सकते हैं। किसान अपनी आवाज़ ही तो उठा रहे हैं नौ महीने से, किसान कर क्या रहा है? निहत्था है किसान, आराम से बैठा है, अपना आंदोलन कर रहा है, डिमांड कर रहा है कि हमारी बात सुनी जाए, लेकिन उनकी बात सुननी तो दूर, उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई। कल पंद्रह किलोमीटर पर मुख्य माननीय मुख्यमंत्री जी का जो प्रोग्राम था, पंद्रह किलोमीटर दूरी पे थे वो लोग, लाठियां बरसाने वाला कैसा कोई कारण नहीं था कि इस तरह से उनको पीटा गया। तो उससे मैं बेहद आहत हूँ, इसलिए मैंने ये निर्णय लिया।
तो किसानों की लड़ाई आप लड़ रहे हैं, पार्टी में आज तक तो पार्टी में थे, कभी बातचीत की, इस तरह का प्रयास किया कि भाई किसानों के मसले पर पार्टी को स्टैंड लेना चाहिए?
हाँ बिल्कुल, शुरू से ही जैसे जब किसान आंदोलन शुरू हुआ था तब से ही सब लोगों को लग रहा था कि दुष्यंत जी को आवाज़ उठानी चाहिए, और वो क्योंकि मध्यस्थता भी करने की कोशिश कर रहे थे तो मुझे भी लग रहा था कि ये कहीं ना कहीं सॉल्व हो जाएगा, लेकिन वो हुआ नहीं। और जब नहीं हुआ तो मैं भी यूँ शांति से यूँ बैठी थी कि कहीं ना कहीं शायद शायद ये सॉल्व होगा मामला, लेकिन जो कल हुआ है, कल के बाद मैं खुद को नहीं रोक पाई और मुझे इतना दुख है इस बात का कि लोकतंत्र में किस तरह से लोगों को पीटा जा रहा है, क्या दबाव से या लठ के बल पे क्या किसी आंदोलन को दबाया जा सकता है? कतई नहीं। और वो भी किसानों को, जो धरती का सीना चीर के अन्न पैदा करके लोगों का पेट भरते हैं, ये उनके ऊपर लाठियां बरसा रहे हैं, इनको जरा सी लज्जा नहीं आ रही है। मैं बेहद दुखी हूँ और इसलिए मैंने ये निर्णय लिया है। अब आप ये देखिए, वैसे किसानों की जो लड़ाई है वो किसानों की लड़ाई नहीं है, वो गरीब लोगों की लड़ाई है। इन्होंने सरसों नहीं खरीदी तो इन्होंने गरीबों को तेल नहीं दिया। अब इन्होंने बाजरा साढ़े सात लाख मीट्रिक टन ये खरीदते थे, लेकिन अब ये क्या कह रहे हैं कि हम तो डेढ़ लाख करोड़ ही मीट्रिक टन खरीदेंगे, तो उसमें क्या करेंगे ये किसान, उन गरीब लोगों को कहाँ से देंगे? तो कहने का मेरा मतलब ये है, रास्ता ये गरीब लोगों के लिए बंद कर रहे हैं। जिन लोगों को सब्सिडी के सब्सिडी के रूप में चीज़ें दी जाती हैं उनके का ये रास्ता रोक रहे हैं। जब सरकार कोई खरीदेगी ही नहीं कुछ तो सब्सिडी कहाँ से देगी, गरीब लोगों को कहाँ से देगी जो हम अन्न और ये सब चीज़ें देते थे। तो ये सबसे बड़ा मुद्दा ये गरीब लोगों का है जो किसान लड़ रहा है। किसान भूखा कतई नहीं मरेगा, उसके घर में ज़मीन है, वो अपने पेट जोगा तो कर ही लेगा। तो इसलिए ये लड़ाई किसानों की नहीं है, ये लड़ाई है उन गरीब लोगों की।
तो किसानों के बीच भी आप कई बार पहुंचे हैं आंदोलन के दौरान, वहाँ किसानों से बातचीत हुई है कोई?
देखिए किसानों, हाँ सभी किसानों से मेरी बातचीत होती रहती है और क्योंकि मैं आंदोलन में सक्रिय रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि किसानों की बात सुनी जाए, क्योंकि एमएसपी अगर इनको नहीं मिली तो ये अपनी चीज़ कहीं पर भी सही दाम में नहीं बेच सकते। आपने कोई भी चीज़ बनाई इस दुनिया की धरती पे कोई चीज़ बनी उसका एक एमएसपी होता है, उसका रेट होता है। ये मोबाइल है तो जिसने मोबाइल बनाया वो इसका रेट फिक्स करता है कि मेरा ये मोबाइल इतने का है। उसके बाद आप रिटेलर के पास जाते हैं, वो उसमें कितना मुनाफा लेता है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन एक एक रेट फिक्स होता है कि इससे ज़्यादा कोई खरीद नहीं सकता या इससे ज़्यादा कोई बेच नहीं सकता। वो रास्ता ये लोग बंद कर रहे हैं। वो रास्ता अगर बंद हो जाता है तो किसान कहाँ क्या बेचेगा, क्योंकि कभी कभार तो तेज़ भी बिक सकता है लेकिन हमेशा वो तेज़ रेट में नहीं बिक सकता। दूसरा, ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात कर रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में इन्होंने एसडीएम को एक पावर दी है कि अगर किसी किसान के साथ अन्याय होता है तो मजिस्ट्रेट जो है उसकी इंक्वायरी करेगा और उसको न्याय मिलेगा।
तो खामियों की बात जो
कल मजिस्ट्रेट ने क्या, जो सिटी मजिस्ट्रेट कल करनाल में हुआ वो क्या हुआ, वो सिटी मजिस्ट्रेट ने आदेश दिया कि तुम इनके सिर फोड़ो, इनके लाठियां बरसाओ। तो इससे बड़ी लज्जा की बात और क्या होगी कि जो जिसको हम जिसको कानून ये कहता है कि ये न्याय करेगा किसानों के साथ, तो और वही कह रहा है कि इनके लाठियां मारो, तो ये क्या उम्मीद की जा सकती है न्याय की? कतई नहीं। कॉन्ट्रैक्ट जो बड़ी बड़ी फर्म है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट अगर वो कर लेंगी, सबसे पहली चीज़ तो कितने किसानों से कर लेंगी। दूसरी बात, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, दस रुपये किलो प्याज का रेट रख लिया फॉर एग्जाम्पल, उसके बाद मार्केट में जब प्याज आता है वो दो रुपये किलो बिक रहा है, वो कॉन्ट्रैक्ट करने वाला उसे दस रुपये किलो क्यों लेगा, वो दो रुपये किलो वाला लेगा।
क्यों लगा ठीक, ये खामी है जो
फिर ये बहाना लगाएंगे कि ये तो आपका प्याज छोटा है, ये मोटा है, ये लाल दाने का नहीं है, ये सफ़ेद है, फलाना है, ढिमकाना है, ये नहीं, इसके ऊपर ये ऑब्जेक्शन करेंगे। तो ये जो हालात पैदा कर रहे हैं ये लोगों को भूखा मारने के एक तरीका है।
आपने इनेलो की टिकट पे भी चुनाव लड़ा था बेरी से और जजपा की टिकट पे भी लड़ा था, अब आपने छोड़ दी है, अगला क्या रुख रहेगा?
आ, देखिए मेरा कोई रुख नहीं है फ़िलहाल, क्योंकि मैं जो सर्व जातीय सर्वखाप महापंचायत के साथ काम कर रही हूँ, हम इसी संगठन का विस्तार करेंगे और समाज के लिए काम करेंगे। जितना हमारा सहयोग हो पाएगा हम उतना किसान आंदोलन में भी देंगे और किसी बहन भाई को कोई समस्या होगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे।
तो इस्तीफा मीडिया के माध्यम से गया या कोई लिखित में पार्टी को सूचित किया?
नहीं, मीडिया के माध्यम से गया है, लेकिन मैं अभी ऑफिस में भी भेजूंगी।
भेज देंगे।
जी।
तो डॉक्टर संतोष दहिया इनेलो की टिकट पर भी बेरी से चुनाव लड़ चुकी हैं और जजपा की टिकट पर विधानसभा का चुनाव लाडवा से लड़ा था। सर्वजात सर्वखाप महिला विंग की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और लंबे समय से एक तरह से सक्रिय हैं, किसानों के साथ उनके मोर्चे पर भी पहुंची हैं और कल की जो घटना रही उससे आहत होने के बाद पार्टी से इस्तीफा दिया है। रणदीप रोड, पंजाब केसरी टीवी, कुरुक्षेत्र।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal.kesari।